नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चेर परिषेत दोस्तु पस्थित हूँ, आप सभी की सेवा में एक बहद ही महतो पूर्ण जानकारी को लेकर करके, जी हाँ, आज हम सभी एक ऐसे पोधे के बारे में जानेंगे, जिसका हरे कंग दवा के रूप में प्रियोक किया जाता है जिहां ये बाहर निकले हुए पेट को कम तो करता ही है साथ ही गठिया 21 दिन में समाप्त कर सकता है इसका दूध उड़े हुए बालों को उगा सकता है वैसे तो ये पोधा हर जगह देखने को मिल जाता है लेकिन इसके उपयोग की जानकारी कम लोगों को है तो यहां हम आपको इसके प्रयोग की जानकारी बता रहे हैं आख अर्क के पोधे शुष्क उसर और उची भूमी में प्रायः सभी जगह देखने को मिल जाते हैं इस वनस्पति के विशे में साधारान समाज में यह भ्रांती फैली हुई है कि आख का पोधा विशेला होता है तथा यह मनुष्य के लिए घातक है इसमें किंचित सत्य जरूर है क्योंकि आईरवेद संहिताओं में भी इसकी गढ़ना उपविशों में की गई है यदि इसका सिवन अधिक मात्रा में कर लिया जाए तो उल्टी दस्त होकर मनुष्य यह मराज के घर तक जा सकता है इसके विपरित यदि आग का सिवन उचित मात्रा में योग्य तरीके से चतुर वैद्य की निगरानी में किया जाए तो अनेक रोगों में इससे बड़ा फायदा होता है इसका हर अंग दवा है हर भाग उपयोगी है एवं यह सुर्य के समान तिक्ष तेजस्वी और पारे के समान उत्तम तथा दिव्य रसायन धर्मा है आए सबसे पहले इसकी पहचान जानते हैं यह पोधा अकोवा एक और शधिय पादप है इसको मदार, मंदार, आक, अरक भी कहते हैं इसका वरिक्ष छोटा और छटादार होता है पत्ते बरगत के पत्तों के समान होते हैं हरे सफेदी लिए पत्ते पकने पर पीले रंग के ह जाते हैं इसका फूल सफेद छोटा छटादार होता है फूल पर रंगीन चित्तियां होती है फल आम के समान होता है जिन में रूई होती है आक की शाखाओं में दूध निकलता है यह दूध विश का काम कर देता है आक गर्मी के दिनों में रेतिली भूमी पर होता है चोमास में पानी बरसने पर सुख जाता है अब आईए जानते हैं इसके नो प्रकार के अद्भुत लाभों के बारे में आग के पोधे की पत्ती को उल्टा उल्टा का मतलब है पत्ते का खुरदुरा भाग इसको उल्टा करके पैर के तलवे से सटा कर मोजा पहन लें सुबह और पू अंग दवा है हर भाग उपयोगी है यह सुर्य के समान तिक्षन तेजस्वी और पारे के समान उत्तम तथा दिव्य रसायन धर्मा है कहीं कहीं इसे वाना स्पतिक पारत भी कहा गया है आग के कुमल पत्ते मीठे तेल में जला कर अंड़कोश की सूजन पर बादने से सूज होती है आग के पत्तों को गर्म करके बादने से चोट अच्छी हो जाती है सूजन दूर हो जाती है आग की जड़के चूण में काली मिर्च पीस कर मिला लें और छोटी छोटी गोलियां बना कर खाने से खासी दूर हो जाती है आग की जड़के राख में करुआ तेल मिलाकर लगाने से खुजली अच्छी हो जाती है आग की सूखी डंडी लेकर उसे एक तरफ से जला लें और दूसरी ओर से नाक द्वारा उसका धुआ जोर से खींचे सिर का दर्द तुरंत अच्छा हो जाता है आग का पत्ता और डंठल पानी में डाल कर रखें उसी पानी से आप द अच्छा हो जाता है उपदंश के घाव पर भी आग का चोन छिरकना चाहिए आख ही के काड़े से घाव को धोना चाहिए आग की जड़ को पानी में घिसकर लगाने से नाखुम के रोग अच्छे हो जाते हैं आग की जड़ छाया में सुखा कर पीस लें और उसमें गुड म जब जल नहीं रहे तब सुखा कर उन गेहों का आटा पीश कर पाउ भर आटा की बाटी या रोटी बना कर उसमें गूर और घी मिला कर प्रती दिन खाने से गठिया बाद दूर होती है बहुत दिन की गठिया 21 दिन में अच्छी हो जाती है आग का दूर पाउं के अंगुठे पर लगाने से दुखती हुई आँख अच्छी हो जाती है बवासीर के मसो पर लगाने से मस से चले जाते हैं बर्रे काटे में लगाने से दर्द नहीं होता चोट पर लगाने से चोट शांथ हो जाती है जहांके बाल उड़ गए हों वहाँ पर आख का दूध लगाने से बाल उगाते हैं लेकिन ध्यान रहे इसका दूध आख में नहीं जाना चाहिए वरना आखें खराब हो जाती हैं हमने जो ये आपको उपाय बताए वो आप साउधानी से करें क्योंकि हम बताए जितना ही ये कारगर होता है उतना ही इसका साइड इफेक्ट भी है यानि कि अगर आपने सही धंग से नहीं इस्तेमाल किया तो आपको नुकसान भी हो सकता है इसलिए बहुत साउधानी के साथ इसका परियोग करें तो आपके लिए बेहत लाफकारी और शद्य सावित होगी है तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहत ही महतोपून जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों